आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो एवरीवन, हमें क्वेश्चन दिया हुआ है यदि cos A into sine of A minus pi by six का मान अधिकतम है तो ए का मान क्या होगा। तो देखो सबसे पहले हमें sine A minus pi by six को खोलना होगा। तो इसके लिए हम सीधा सीधा सा एक फॉर्मूला जानते हैं कि साइन एक्स माइनस वाई क्या होता है। तो इसके लिए हमारे पास फॉर्मूला है sine x into cos y minus cos x into sine y, ठीक है। तो यहाँ से हम सबसे पहले sine A minus pi by six का मान निकाल लेते हैं। तो ये हमें कितना मिलेगा, देखो sine A into cos pi by six, cos pi by six का मान हम जानते हैं कॉस तीस डिग्री अंडर रूट तीन बटे दो होता है, माइनस कॉस एक्स यानी माइनस के cos A into sine pi by six का मान होता है एक बटे दो, ये हो गया, ठीक है। अब बेसिकली हम इसको कॉस ए से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो वन अपॉइंट टू तो हम बाहर ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर sine A into cos A, ठीक है, माइनस के यहाँ पर अंडर रूट थ्री भी आएगा क्योंकि अंडर रूट थ्री भी तो मल्टीप्लाई में है, तो under root three sine A cos A minus cos square A. तो बेसिकली अब कॉस स्क्वायर ए की जगह क्या लिखा जाए, तो हम एक फॉर्मूला जानते हैं, चूंकि cos two theta equal to हमारे पास होता है two times into cos square theta minus के वन। तो यहां से हम लिख सकते हैं कि कॉस स्क्वायर थीटा को basically one plus cos square theta को हम यहां से क्या लिख सकते हैं, one plus cos two theta divide by two लिख सकते हैं, one plus cos two theta divide by two लिख देंगे। तो बेसिकली यहां से हमें क्या मिलेगा, one by two under root of three sine A cos A, ठीक है, ये मिल गया, माइनस कॉस स्क्वायर ए की जगह बेसिकली हम यहाँ से माइनस के वन बाई टू और यहाँ से माइनस के cos two A by two लिख देंगे, ठीक, ये चीज हो गई। अब देखो हम एक फॉर्मूला और जानते हैं कि basically sine two x equal to क्या होता है, तो साइन टू एक्स का जो मान आता है वो two times into sine x into cos x के बराबर आता है। तो देखो यहाँ पर मैं ये फॉर्मूला बना सकता हूँ, तो मैंने इसके लिए क्या किया, बेसिकली एक बटा दो, ठीक है, और अंडर रूट थ्री बटा दो यानी तीन बटा दो इंटू अंडर रूट तीन बटे दो into two sine A cos A, यानी दो से गुणा कर दिया और दो से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये हमारा एक फॉर्मूला बन जाएगा। और माइनस के एक बटा दो माइनस के कॉस टू ए बटे दो, ये चीज मिल जाएगी। तो देखो यहाँ से हम बात करें तो बेसिकली एक बटा दो तो हमने बाहर निकाल के रखा है, ठीक है, तो ये हमारा हो गया under root three by two sine two A, ठीक है, ये हो जाएगा, और माइनस के one by two cos two A, ये चीज हो गई, ठीक है, और ये हमारा यहाँ पर माइनस के वन बाई टू आ जाएगा, ठीक, कोई ये यहाँ तक सॉल्व हो गया। तो अब देखो हम इसको लिख सकते हैं यहाँ से बेसिकली कि वन बाई टू, ठीक है ना, तो under root three by two को हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर कि कॉस कॉस तीस डिग्री, तो कॉस तीस degree into sine two A माइनस के, इसको हम लिख सकते हैं साइन तीस degree into cos two A और यहाँ पर बेसिकली हमारा हो जाएगा माइनस के एक बटा दो। तो देखो ये तो हमने अभी आपको फॉर्मूला बताया था, sine A cos B minus के कॉस ए साइन बी, ठीक है ना? तो यानी साइन एक्स माइनस वाई के रूप में बताया था तो बेसिकली एक बटा दो तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, साइन टू ए माइनस के थर्टी डिग्री थर्टी डिग्री को क्या लिखते हैं, पाई बाई सिक्स, ठीक है, और माइनस के वन बाई टू, ये चीज हमें मिल जाएगी। अब यहाँ से हम इसको सॉल्व करें तो बेसिकली देखो अब हमें क्या मिलना है कि हमें इसका अधिकतम मान बताना था। तो चूंकि देखो हम जानते हैं कि ये अब पूरा हमारा एक वेरिएबल में आ गया जो कि साइन है, तो हम जानते हैं कि साइन थीटा की जो परास होती है वो माइनस वन से वन के बीच में होती है, ठीक है। उसी प्रकार sine two A minus pi by six की जो परास होगी, sine of two A minus pi by six की जो परास होगी वो भी हमारे माइनस वन से वन के बीच में ही होगी। तो अगर हमें इस व्यंजक का मान अधिकतम चाहिए, यानी cos A into sine of A minus pi by six का अगर हमें अधिकतम मान चाहिए, ठीक है ना, अधिकतम मान, तो इसके लिए इसका मान किसके बराबर होना चाहिए, इसका मान हमारा वन के बराबर होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से हम कहेंगे कि one by two into one minus के वन बाई टू, तो बेसिकली ये हमारे पास आ जाएगा वन बाई फोर। तो हम कह सकते हैं कि बेसिकली ये हमारा मान अधिकतम है, तो इसका अधिकतम मान आएगा वन बाई फोर। लेकिन हमें क्वेश्चन में पूछा गया था कि ए का मान क्या होगा जिससे ये अधिकतम हो, तो हम बेसिकली कहेंगे कि sine two A minus pi by six basically हमारा क्या देना चाहिए, आ, हमें एक मान देना चाहिए। तो ये एक मान कब देता है, जब टू ए माइनस के पाई बाई सिक्स बेसिकली हमारा किसके बराबर हो, पाई बाई टू के बराबर, क्योंकि साइन नब्बे डिग्री का मान कितना होता है, एक ही होता है। तो यहाँ से हम कहेंगे कि टू ए के टू ए इक्वल टू नब्बे डिग्री प्लस तीस डिग्री, यानी बेसिकली एक सौ बीस डिग्री मिल गया। तो यहाँ से हम कहेंगे कि ए इक्वल टू हमें कितना मिल जाएगा, साठ डिग्री मिल जाएगा। तो ए का मान कितना आ जाएगा बेसिकली पाई बाई थ्री। तो A equal to pi by three के लिए ये जो व्यंजक है वो अपना अधिकतम मान देगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।